हाई इबरीवन विल्कम बैक टू मैं न्यू ब्लॉग कैसे हैं आप सब लोग आई होब कि आप सभी लोग अच्छे से होंगे सोचत होंगे सुरची थोंगे अपने देहर सारा ख्याल रख रहे होंगे और अभी हो रहा सुबा का टाइम सुबा के बज रहे हैं छे पॉने छे से लगबब टाइम हो रहा था और मैं यहाँ पर उठार करके बच्छों की टिफिन Diary करेंки त्यारी अधी से जज्यादा मैं पहले ये सारे सब्जीयों को चॉपर में डाल करके बारी बारी चॉफ कर लेना है और सूजी में बस नमक और थोड़ा सा काला मिर्ज का पाउडर बस कुट करके डालना है और उसके बाद उत्पम बनाने की त्यारी सुरू कर दूँगी तो जब बच्चों की डिमांड जब कुछ इ इनर त्यार करती हूं उसी टाइम पर मैं सुबह की भी त्यारी कर लेती हूं इससे क्या होता है कि सुबह का ज़्यादा तर टाइम जो है वो बच जाता है क्योंकि सुबह दोनों बेटियों को चोटी भी बांधनी होती है और घर का काम भी खतम करना होता है बच्चों का टी काला मिर्च जो है उसको भी में गिलास में डाल करके और थोड़ा सा कूट लोंगे इससे क्या होता है काला मिर्च का जब पाउडर डालेंगे सूजी का बेटर में काफी जद अच्छा फ्लेवर आता है एक्दम जब खाईएगा तो मुह में अच्छा सा एक्दम स्वाद जो ह अच्छे से मिला लोंगी मैं ज़्यादा तर हाथ से ही मिलाती हूँ जब भी मुझे कुछ इस तरीके की चीज़े मिलाने में चमच से मिलाना मुझे पसंद नहीं है और मुझे ऐसा लगता है चमच से टाइम भी ज़्यादा लगता है और अच्छे से मिल भी नहीं पता है त करök रहां के नाफापफ बनाते थी टमां इधाइत समस्पों मँएक ताइमी में यूजर करना है ओण पर सबस्काइब कट करके ढालते हैं और सुझी का उत्वम जो डालते हैं तभेबे तो ठोड़ा तो थोड़ा भी मोंता। थीक होता तो पकने में टाइम लगता था। तो में आज भी और की हैं तो भी फिट भी छी lug नहीं देखी थी कि यहां कडाही में बनाने से क्या हुआ मैं अपना खुद का experience आप लोगों के साथ share कर रही हूँ तो कडाही में इस तरीके से जब बनाई थी नब मैं पहला दिन तो काफी अच्छा बना था और अच्छे से सीख भी गया था और थोड़ा से जिसको मन रहता है वो खा करके भी जाते है तो अभी देखिए तेल भी खतम हो गया था डब्बे में तो उसको मैं तेल को भी भर दूँगे और एक में कीचन का कपड़ा ऐसा रखती हूं जब कोई डब्बे पर मैं काम करती हूं और अगर मुझे हलका सभी धूल जमा दिखाई दे तो उसको मैं लगे हाथ हाथ मार देती हूं यानि की कपड़ा से पोच्छ देती हूं तो कि ताकि वह साफ हो जाए और एक अलग से उसके लिए मुझे टाइम ना नीकालना पड़ है क्लीनिंग करने के लिए अभी आपको कड़ाई वाला दिखा और यह देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपका है आपको देखर कहीं समझ में आ रहा होगा बिल्कुल भी नहीं चिपका मैं यह सर्चों के तेल ठोड़ यह बन कर अरठ कर दोब हमें कि आदक मड़ाना है और थोड़ा से पड़क कम गरम रहेगा तो इस चिपक जाता है। ऐन से चो़टी नरे और झालों के जाने थे जीत मुझे लगना ही पड़ता है तो उसके लिए आधे गंटे मतलब 15-20 मिनट का तो टाइम लगी जाता है दोनों का चोटी करने में तो यही सब काम है और यही सब जो बाते हैं मैं आप लोग के साथ सेयर करती हूं इस वीडियो के माध्यम से और उमीद यही करती हूं कि आप लो वीडियो प्लोट करूं न उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए और बच्चे चले गए हैं स्कूल कीचन का काम जो है थोड़ा समय पेंडिंग छोड़ दी हूं ऐसे ही छोड़ दी हूं और यह बाहर वाला जो कमरा है उसके किलिनिंग कर रहे हूं बिस्तर ब भी होता है जासे चावल पगरा जावल, डाल चावल-खाने जावल फ्रहां में भी बन जाए नहीं हो जााता है तो अधिल, उसके साथ रोट हो अच्छी में होती जाएगा तो वही मैं इसमें तो लहसन प्याज डालने के कोई जहमेलाई नहीं होती है यह सब्जी में तो बस सरसो का तेल डाली हूं कड़ाई में तो जीरा और तेज पते का तड़का लगाई हूं और उसके बाद टमाटर डाल दी हूं धेर सारा कट करके चार-पांच में तो जबाद आ ठमाटर द्युक्त अरगोज़ार और हलका सा गरम मसाला जो की घर का बनाया हूआ है मुझे ने पताने कि घर का जो गरम मसाला बनाया हूआ हूं तो ज़्यादा अच्छा है उसके बाद उबला हुआ आलू को छोटी छोटे पीस में तोड़ ली थी ति हा पानी रखेंगे और बस उबाल आ जाए तो गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे सबजी बन करके एकदम रेडी हो जाएगा और उसके बाद मैं अपने लिए भी उत्पम बना लोगी नास्ता करने के लिए सारा काम खतम करने के बाद और मैं चाय तो बनाई थी मगर जैसे चाय चीनी डाली तो दूद जो है वो फट गया तो चाय आज मेरे नसीम में नहीं था बस यह उत्पम खाई और फिर से काम में लग जाना है तो कैसा लगा आप लोग को वीडियो कॉमेंट करके जरूर बताईएगा थाइंक्यू सो मच गा इस वीडियो देखने के लिए बा लाइक जरूर करें